नमस्कार सभी दर्शकों का स्वागत है आपके अपने खास कार्यक्रम आयुर्वेद द SUPER SCIENCE में। आज हम जिस विषय के को लेकर आपके समक्ष आए हैं उसका सभी लोगों से कहीं ना कहीं सरोकार है और ये एक ऐसा गंभीर समस्या है जिसकी वजह से आदमी का उठना बैठना भी दूभर हो जाता है। ये एक ऐसी गंभीर समस्या है जो कहीं ना कहीं जानलेवा भी साबित हो सकती है, लेकिन उससे पहले की जो तकलीफ है वो बहुत ज्यादा है। आज हम जिस विषय को आपके समक्ष लेके आए हैं वो है बवासीर यानी पाइल्स। ये एक ऐसी समस्या है जो तकरीबन तकरीबन हर घर में किसी ना किसी को किसी ना किसी कारण से, खान पान के दूषित होने के कारण या किसी और कारण से कहीं ना कहीं अगर आप ढूंढेंगे तो कोई ना कोई आपको ऐसे व्यक्ति मिल जाएगा जिसको इस तरह की समस्या है, जो इस तरह की समस्या से जूझ रहा है। इसका समाधान जो है वो बहुत ही आसान है। इसका समाधान है हमारे द्वारा बनाई गई दवा पाइलोनिल, जिसका अगर आप नियमित सेवन करेंगे पाइलोनिल का तो धीरे-धीरे करके ये समस्या खत्म होना शुरू हो जाएगी, जिससे खूनी बवासीर, बादी बवासीर या मवाद आना मल के समय में या शौच के समय में असहनीय पीड़ा होना, इन सब दिक्कतों को एकदम दूर करेगी और धीरे-धीरे करके आपकी समस्या का समाधान जड़ से हो जाएगा, पूर्णतः हो जाएगा। ना इसके लिए आपको ऑपरेशन करने की आवश्यकता है, ना इसके अलावा किसी और महंगी दवाई खाने की आवश्यकता है। मुझे उम्मीद है कि शायद ये शुरू के एक हफ्ते या पंद्रह दिन में ही काफी ज्यादा अच्छा असर दिखाना शुरू कर देती है। हाँ, थोड़ा समय देखिए, क्योंकि बीमारी है तो थोड़ा समय तो जरूर लग जाता है। तो बवासीर से संबंधित ये कार्यक्रम है। अगर कोई भी व्यक्ति इस प्रकार की समस्या से जूझ रहा है तो वो मुझे कॉल करके पूछ सकता है अपनी समस्या के बारे में, या फिर वो टेलीफोन पे ऑर्डर करके पाइलोनिल को मंगा सकता है। इसको दो चम्मच पाइलोनिल को अगर आप दो ग्लास पानी के अंदर उबालेंगे और आधा ग्लास रहने पर उतार लेंगे और इसका एक चौथाई सुबह और एक चौथाई शाम को लेंगे तो ये जड़ से इस समस्या को समाप्त करेगा। एक कॉलर हमारे साथ जुड़े हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो।
हेलो सर, नमस्कार।
हाँ जी, नमस्कार जी।
सर मैं गाजियाबाद से राजेंद्र बोल रहा हूँ।
राजेंद्र गाजियाबाद से। हाँ बताइए राजेंद्र जी,
सर ये प्रॉब्लम मुझे काफ़ी टाइम से है पाइल्स की।
पाइल्स की प्रॉब्लम है आपको?
हाँ जी सर, और मेरी एज 45 है, मुझे अभी डॉक्टर्स ने ऑपरेशन के लिए भी बोला तो मैं काफ़ी डरा हुआ हूँ।
नहीं, मुझे लगता है आपको ऑपरेशन कराने की आवश्यकता नहीं है। आप पाइलोनिल ले लीजिए।
जी।
पाइलोनिल जो कि मैं अभी टीवी पे भी दिखा रहा हूं, इसका अगर आप नियमित इस्तेमाल करेंगे तो बहुत जल्दी पांच सात दिन में ही आपको काफी अच्छा इसके अंदर रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा। थोड़ा लंबे समय तक दवा लेंगे तो ये पूर्णतः जड़ से उस बीमारी को खत्म कर देगा। आप ये बताइए, अपनी दिनचर्या बताइए, क्या आप खाने पीने में बहुत ज्यादा क्या काम क्या करते हैं आप?
सर मैं यूपी पुलिस में ही हूँ, उत्तर प्रदेश पुलिस में।
अच्छा, यूपी पुलिस के अंदर है आप, तो बैठने का काम ज्यादा है आपका?
हाँ जी, तो सर बैठने का भी है सर, खाना तो कभी घर का नसीब होता ही नहीं है।
घर का नसीब नहीं होता खाना।
जी।
अब घर का खाना तो हम नसीब नहीं करा सकते, लेकिन पाइल्स की दवाई आपको जरूर उपलब्ध करा सकते हैं।
जी जी।
<laughs> ठीक है, तो आप इसके लिए पाइलोनिल का ऑर्डर स्क्रीन पे देखो नंबर आपके चल रहा है, आप जितनी जल्दी हो सके पाइलोनिल का आप ऑर्डर कीजिए, वो आपको अपना एक दो दिन के अंदर डिलीवरी हो जाएगी और पैसा आपने डिलीवरी के समय पे देना, कैश ऑन डिलीवरी की सुविधा उपलब्ध है इसमें।
हाँ जी, हाँ जी। जी जी।
जी ठीक।
तो ये आप लीजिए, जिससे कि धीरे धीरे करके आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। और उसको लेने का तरीका बहुत आसान है और इसके ऊपर डब्बे पे भी लिखा हुआ है, अगर आप ये डब्बा देख पा रहे हैं तो इसके ऊपर इसको बनाने की विधि भी पूरी लिखी हुई है कि किस प्रकार से आपने उसको बनाना है। बाकी अगर आपको और नहीं भी समझ में आएगा तो आप दोबारा से कॉल सेंटर पे कॉल करके और उनसे बनाने की विधि पूछ लीजिएगा।
सर इसके बाद फिर मुझे ऑपरेशन की तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी?
इसके बाद आपको ऑपरेशन क्या किसी भी चीज की दिक्कत नहीं पड़ेगी। ये बेसिकली कॉन्स्टिपेशन के कारण ज्यादा होता है, लोगों को कब्ज बहुत रहती है, उसके कारण से बवासीर हो जाती है, या बहुत ज्यादा तला पका खाते हैं, या इस तरह से जैसे आपने बताया आपकी पुलिस की नौकरी है और आप बाहर बहुत रहते हैं, तो वो एक कुछ समस्याएं हैं जो अब क्या करें, अब उसको जिंदगी के साथ समस्याओं को तो खत्म नहीं किया जा सकता, लेकिन समस्याओं का समाधान कहीं ना कहीं पर हमारी जिंदगी के साथ ही जुड़ा होता है। मुझे लगता है कि इससे आपको बहुत जल्दी काफी अच्छा रिलीफ आ जाएगा। तो आप निश्चिंत होकर मंगा लो, कोई परेशानी नहीं है, और इसको आप शुरू करोगे आपको रिलीफ आ जाएगा इसके अंदर।
ठीक है, धन्यवाद सर।
Thank you. तो देखा आपने, ये कॉलर हमारे साथ जुड़े जिनको खान पान की समस्या थी और जो यूपी पुलिस के अंदर जैसे इन्होंने बताया, और इस तरह से उनको करते करते एक समस्या इनकी गंभीर होती चली गई और काफी इनको तकलीफ हुई। तकलीफ यह है कि पाइल्स हो गई। पाइल्स क्यों हुई? क्योंकि खाना पीना घर का नहीं है, नसीब नहीं हो पा रहा है। अब समस्या ये है कि एक इंसान है, वो नौकरी कर रहा है या कुछ भी कर रहा है, तो ये इसके हर एक के लिए संभव नहीं है कि हर समय अपने घर का खाना खाए, या लोग कुछ घर का भी खाना खाते हैं लेकिन उसके अंदर प्रॉपर फाइबर नहीं जाने के कारण कॉन्स्टिपेशन हो जाती है। जब कॉन्स्टिपेशन होगी तो इट कॉज डैमेज, वहां पर वायु बढ़ेगा आपके शरीर के अंदर, जिससे आपके मस्से जैसी समस्या बवासीर के हो जाएंगे। उसमें कुछ लोगों को उसमें खून निकलना शुरू हो जाता है, खूनी बवासीर बोलते हैं उसको, तो उनकी बॉडी के अंदर एनीमिक हो जाती है, उनकी बॉडी में खून की हमेशा कमी रहती है, क्योंकि खून जितना बनेगा उससे ज्यादा निकल जाएगा, तो उनको बहुत कमजोरी रहती है, टांगों में दर्द होता है उनके, चलने फिरने में असमर्थ होते हैं, और कई बार तो उनको जो उनके कपड़े हैं वो भी उस ब्लड के कारण गंदे हो जाते हैं। इतनी गंभीर ये एक समस्या है जिसको हम बहुत हल्के में नहीं ले सकते हैं। हम आज गंभीर बीमारी के नाम पे बड़ी बड़ी बीमारियों का नाम लेते हैं, कैंसर का नाम लेते हैं, हम आज किडनी फेल, लीवर फेल का नाम लेते हैं, लेकिन बवासीर भी अपने आप में एक बहुत विकट और गंभीर समस्या है, जिससे जो बड़ी बीमारियां हैं वो तो इंसान को एक बार मारती हैं, लेकिन ये बीमारी इंसान को रोज रोज तिल तिल करके मारती है। आप सोचो कितनी गंभीर समस्या है ये लोगों के साथ में। इसके साथ ही एक कॉलर जुड़े हैं, जानते हैं उनकी बात क्या है। हेलो।
हेलो, नमस्कार जी।
हाँ जी नमस्कार।
डॉक्टर साहब, मुझे ना डिप्रेशन की बहुत बीमारी है, पिछले चार पाँच साल हो गए हैं, तो मैंने बहुत एलोपैथिक दवाई भी खाई है पर कुछ फर्क नहीं पड़ रहा।
क्या नाम है आपका?
अनिल कुमार नाम है मेरा, मैं पंजाब से बात कर रहा हूँ।
पंजाब से बात कर रहे हैं अनिल कुमार जी।
हाँ जी।
डिप्रेशन है आपको, डिप्रेशन किस चीज का डिप्रेशन है? मानसिक समस्या किस कारण से है? डिप्रेशन एक बड़ी गंभीर समस्या है, लेकिन ये किस कारण से आपको हुई, थोड़ा मेरे को आप बताएंगे?
जी, मैं तीन चार साल पहले मेरे इंटरव्यू के लिए मैं गया था बढ़िया कंपनी में, इंटरव्यू फर्स्ट राउंड तो क्लियर हो गया था, पर सेकंड राउंड में फेल हो गया, उसके बाद कोई इंटरव्यू अब तक सक्सेस नहीं रहा है।
अच्छा, तो इस बात का डिप्रेशन है आपको कि आपके इंटरव्यू के अंदर आप पास नहीं हो रहे हैं।
हाँ जी।
ठीक है, तो इसके लिए देखो डिप्रेशन में जाने की जरूरत नहीं, आप मेहनत करो, मुझे लगता है उसमें आप हो जाओगे। और मानसिक समस्या है, मानसिक रोग है, कई बार किसी प्रकार का कोई आघात होता है किसी भी कारण से, जैसे आपका इंटरव्यू में आप फेल हुए या किसी को कोई और मार्क, बच्चे होते हैं, स्कूल के बच्चे होते हैं, उनके माँ बाप का उनके ऊपर प्रेशर होता है। प्रेशर किस तरह का है कि वो स्कूल के अंदर गए और वहां पर अगर उसके किसी से नंबर कम आए या ज्यादा आए किसी भी कारण से, तो माँ बाप का प्रेशर के कारण बच्चे डिप्रेशन में चले जाते हैं, उनका पढ़ाई में ध्यान नहीं लगता। ये भी एक डिप्रेशन की स्टेज है। तो जो बच्चों के माँ बाप इस बात को सुन रहे हैं, जिनके छोटे बच्चे हैं और स्कूल में जाते हैं, वो भी जो डिप्रेशन में आपको महसूस नहीं हो रहा कि आपका बच्चा डिप्रेशन में है, लेकिन कहीं ना कहीं पर वो डिप्रेशन के अंदर है, अपने पढ़ाई के दबाव को लेकर वो मानसिक रूप से काफी ज्यादा दिक्कत में है। और ये जो मैं आपको अब दवाई बताने जा रहा हूं, ये दवाई मानसिक रोगों के लिए बहुत अच्छी है, मानसिक रूप से सक्षम करती है, बच्चों को पढ़ाई में तेज करती है, उसका दिमाग कंसंट्रेशन डाइवर्ट नहीं होने देती है और उसको जितना हो सके वो अपने उसको कर सकता है। इस दवाई का नाम है संजीवनी सुमेधा। संजीवनी सुमेधा को लेने का तरीका बिल्कुल आसान है, इसके पांच चम्मच लेने हैं और पांच चम्मच आप पानी में घोलकर अपने बच्चे को पिला सकते हैं। ये हुई बच्चों की बात। लेकिन अब इसी में जिस प्रकार से डिप्रेशन का बोला, उसी संजीवनी सुमेधा का प्रयोग अगर डिप्रेशन के मरीज करें तो उनका डिप्रेशन इस प्रकार से गायब हो जाएगा, उनको महसूस नहीं होगा। जहां आज एलोपैथी के नाम पे आप विभिन्न प्रकार की स्टीरॉइड्स और नींद की और नशे की दवाइयां ले रहे हैं, उससे शायद आपका डिप्रेशन दूर होगा नहीं होगा, लेकिन आपकी किडनी लीवर जरूर फेल हो जाएंगे, इसमें कोई संशय नहीं है। पीछे भी अभी बहुत समस्या होगी एलोपैथिक दवाई खाने के कारण, कई औरतों की मृत्यु भी हो गई। तो उसको आप छोड़ दीजिए, आप अपना ये संजीवनी सुविधा का नियमित प्रयोग कीजिए, धीरे धीरे करके ये आपकी समस्या का समाधान करेगा। यही सलाह मैं अनिल जी को भी देना चाहूंगा। अनिल जी आप ऑनलाइन हैं हमारे पास, सुन रहे हैं आप हमारी बात को?
जी सर।
बिल्कुल। तो आप इसी दवा का संजीवनी सुमेधा आप मंगा लीजिए और इसके पांच पांच चम्मच का प्रयोग नियमित कीजिए।
ठीक है, धन्यवाद।
जैसे आप इसको इस्तेमाल करेंगे आप देखेंगे आपका डिप्रेशन काफी हद तक ठीक हो जाएगा।
जी धन्यवाद।
Thank you. Depression देखो कितनी गंभीर समस्या हो चुकी है आजकल। डिप्रेशन की अगर हम बात करें तो जिसको देखें डिप्रेशन है, किस चीज का है? किसी को काम का है, किसी को पढ़ाई का है, किसी की पढ़ाई कम हो रही है उसका है, किसी के एक परसेंट नंबर कम आ रहे हैं उसका है, किसी के घर के अंदर झगड़ा रह रहा है उस चीज का डिप्रेशन है। डिप्रेशन एक समस्या है, मानसिक रोग है और मानसिक रोग का इलाज, रोग कोई भी हो उसका इलाज करना चाहिए, उसको आपको हल्के में नहीं लेना चाहिए। तो जो भी लोग डिप्रेशन से संबंधित समस्या से जूझ रहे हैं वो तुरंत संजीवनी सुमेधा का ऑर्डर करें और संजीवनी सुमेधा का पांच पांच चम्मच लिक्विड वो अपना पिए। ये लिक्विड फॉर्म में ही आएगा, अर्क होता है ये जड़ी बूटियों का। तो इसका पांच पांच चम्मच सुबह शाम लें, पानी में घोलकर, सिंपल साधारण तरीका है। आप अपने ऑफिस के अंदर भी इसकी बोतल को रख सकते हैं और सुबह दोपहर शाम लें अगर ज्यादा तकलीफ है और सुबह शाम लें अगर कम तकलीफ है। इसको आप लेंगे तो आप देखेंगे धीरे धीरे करके आपका डिप्रेशन कितनी जल्दी कम हो गया और धीरे धीरे करके गायब हो गया। तो ये एक डिप्रेशन के मरीज का भी कॉल आ गया। अभी तक हम वैसे हम बवासीर और पाइल्स पे बात कर रहे थे, लेकिन जो लोग डिप्रेशन से संबंधित समस्या से जूझ रहे हैं वो भी इस कार्यक्रम के दौरान कॉल कर सकते हैं। इसी प्रकार से आपने अपने दिनचर्या को भी मेंटेन करना है। लोग क्या करते हैं, डिप्रेशन अगर हुआ या बवासीर अगर हुई या किसी भी तरह की कोई और गंभीर समस्या हुई तो वो क्या करते हैं, वो खाना पीना छोड़ देते हैं।
इसके साथ ही एक कॉलर और जुड़े हैं, सुनते हैं। हेलो, हाँ जी, हाँ जी, नमस्कार जी।
हेलो नमस्कार सर। अ, मुझे डिप्रेशन की बीमारी हो गई है।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
सोनम।
सोनम नाम है आपका।
हाँ जी।
कहां से बोल रहे हैं सोनम आप?
मथुरा से।
मथुरा से बोल रही हैं आप।
हाँ जी।
तो आपको डिप्रेशन कैसे हुआ, क्या उम्र है आपकी?
ट्वेंटी इयर्स है।
20 साल।
हाँ जी।
क्या करती हैं, पढ़ती हैं आप?
हाँ जी, स्टडी करती हूँ।
स्टडी करती हैं आप। तभी ये किस बात का, पढ़ाई का दबाव है, माँ बाप का दबाव है, किस चीज का दबाव है?
पढ़ाई का दबाव है और जिससे से पढ़ी है आगे सक्सेस नहीं हो पा रही है।
सक्सेस नहीं हो पा रही है।
हाँ जी।
देखो, हिम्मत नहीं छोड़नी चाहिए इंसान को। सक्सेस पाने के लिए चींटी को कई बार पेड़ के ऊपर बहुत बार चढ़ना पड़ता है, तब जाके सक्सेस मिलती है। कई बार वो पेड़ से गिर जाती है, लेकिन उसके बाद भी उसकी सबसे बड़ी खासियत है कि वो डिप्रेशन में नहीं जाती।
ओके। हम्म।
इसीलिए आप उसको एक अपना आधार बनाइए, आप उससे कुछ शिक्षा लीजिए। और दूसरा देखिए, डिप्रेशन एक मानसिक रोग है, इसका इलाज तुरंत होना चाहिए। मैं चाहता हूं आप मोटिवेट भी हों। जो लोग डिप्रेशन की तकलीफ में हैं वो चाहें तो मेरे क्लिनिक पे भी विजिट कर सकते हैं, और वो चाहें तो हमारी संजीवनी सुमेधा उसको आप मंगा सकते हैं, और मंगाकर तुरंत आप उसको अभी ऑर्डर कर दीजिए ऑनलाइन ही, उसकी जरूरत नहीं है कि आपको क्लिनिक पे भी आए। बाकी जो लोग मिलना चाहते हैं वो क्लिनिक पे भी आ सकते हैं, स्वागत है उनका। अदरवाइज आप उसको अपना मंगा सकती है, मथुरा से बोल रही हैं तो कैश ऑन डिलीवरी पे ही उपलब्ध हो जाएगी, आपको घर पे पहुंच जाएगी आपकी दवाई। तो संजीवनी सुमेधा आप ऑर्डर कर दीजिए, जितनी जल्दी हो सके इसके पांच पांच चम्मच सुबह शाम शुरू कर दो। मुझे उम्मीद है कि आने वाले कुछ दिनों में ही आपकी समस्या से आपको निजात मिल जाएगी।
ठीक है सर।
Thank you. पढ़ाई एक बड़ी गंभीर समस्या है लोगों के लिए। पढ़ाई एक ऐसा हो गया है कि जैसे पढ़ाई के कारण डिप्रेशन में जा रहे लोग, मतलब ये अगर आज देखा जाए तो पढ़ाई के कारण लोगों को बढ़ते हुए देखा है, पढ़ाई के कारण लोगों के ज्ञान बढ़ते देखा है, डिप्रेशन में आते हुए पहली बार देखा है। ये सब जो हो रहा है इसका भी कहीं ना कहीं पर ये हमारी शिक्षा जो पद्धति है इसका भी कहीं ना कहीं पर इसमें बहुत बड़ा अहम योगदान है, जिसके कारण लोग शिक्षित तो जो हो रहे हैं वो हो रहे हैं, लेकिन डिप्रेशन की जैसी समस्या गंभीर से बहुत ज्यादा उनको दो चार हाथ करने पड़ रहे हैं और उनकी बड़ी तकलीफ वाला उनके लिए एक विषय है। तो मैं ऐसे सभी लोगों को बोलूंगा जो लोग डिप्रेशन के अंदर रहते हैं उनको इमीडिएटली संजीवनी सुमेधा का प्रयोग करना चाहिए। और जिनके बच्चे स्कूल जा रहे हैं उनको टॉनिक की तरह, आप इसको टॉनिक की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, दवाई की तरह इस्तेमाल ना करें। आपका बच्चा अगर स्कूल जाने वाला है, आप उसके दो दो तीन तीन चम्मच अगर सुबह शाम देंगे तो आप देखेंगे कितनी जल्दी उसको बहुत ज्यादा फर्क पड़ गया। तो संजीवनी सुमेधा अपने आप में एक बहुत संपूर्ण औषधि है और ये आयुर्वेद के शास्त्रों पर आधारित है। इसके अंदर कई ऐसी जड़ी बूटियां हैं जो डली हुई हैं, जिसके अंदर कई शंख पुष्पी ब्राह्मी का ऐसा एक्सट्रैक्ट डला हुआ है और उस क्वालिटी की डली है जो शायद आपको बाजार में मिल ही ना पाए। तो जितनी जल्दी हो सके आप इसके दो दो चम्मच दीजिए और आप फिर उसके बाद अपने बच्चे का ब्रेन देखेंगी, उसकी एक्टिविटीज में देखेंगी तो बहुत अंतर है। इसके साथ ही कुछ बच्चे ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा हाइपर है। हाइपर एक्टिव बच्चे कैसे कि जरा सी बात पर उनको गुस्सा आ जाता है, जरा सी बात के ऊपर वो अपने माँ बाप से लड़ जाते हैं, माँ बाप के कहना नहीं मानते हैं, तो इसका कारण भी उनका हाइपर एक्टिव होना है, जिसके अंदर ब्रेन का बहुत बड़ा योगदान है। अगर आप संजीवनी सुमेधा उनको देंगे दो दो तीन तीन चम्मच सुबह दोपहर शाम, तो आप उनके चरित्र के अंदर क्या परिवर्तन आया ये आपको स्वयं नजर आ जाएगा। इसका मैं उदाहरण देता हूं।
हर इंसान के अंदर सोचने समझने की शक्ति होती है, चाहे वो बच्चा है चाहे वो बड़ा है। अगर आप बच्चे को हमेशा ये सोचते रहेंगे कि आप ही उसके लिए सब कुछ करें तो कहीं ना कहीं वो डिप्रेशन में चला जाएगा, उसको लगेगा मेरे ऊपर एक बंदिश या दबाव बनाया जा रहा है। लेकिन जब उसका ब्रेन रिलैक्स होकर ठंडे दिमाग से सोचेगा कि मेरे माँ बाप मुझे जो बात कह रहे हैं वो मेरे भले के लिए कह रहे हैं और मेरे अच्छे के लिए कह रहे हैं, तभी वो उस बात के ऊपर अमल कर पाएगा। तो उसके ब्रेन को रिलैक्स करने के लिए संजीवनी सुमेधा की बेहद और अत्यंत आवश्यकता है। जितनी जल्दी हो सके संजीवनी सुमेधा का प्रयोग अपने बच्चे को शुरू करा दें, चाहे वो बीमार आपको नहीं लग रहा तो भी। हर बीमारी के लिए जरूरी नहीं कि केवल बड़ी बीमारी है बीमारी है, ये भी एक ऐसी बीमारी है जिसके कारण से बच्चे और उनके माँ बाप बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। और अपने बच्चों पे अत्यधिक दबाव ना बनाएं, उनको एक लिमिट तक ठीक है। हर बच्चे का एक अपना सोचने समझने का तरीका होता है। एक कॉलर जुड़े, कॉलर से बात करते हैं। हेलो, हाँ जी।
हेलो। हाँ जी, मेरा नाम मयूरेश है।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
मयूरेश।
मयूरेश।
हाँ जी।
या बताइए मयूरेश, कहां से बोल रहे हैं?
मेरठ से बोल रहा हूँ सर मैं।
मेरठ से बोल रहे हैं आप?
हाँ जी।
अच्छा बताएं
सर मुझे पाइल्स की प्रॉब्लम है, दो से तीन साल हो गए, लेकिन अभी काफ़ी दवाई खा ली लेकिन ठीक ही नहीं हो पा रही है।
मयूरेश। आप ना, ये हमारी पाइलोनिल है, ये मैं पाइलोनिल का डब्बा भी दिखा रहा हूं, अगर आप देख पा रहे हैं तो।
बिल्कुल।
तो पाइलोनिल है ये, आप इसको जितनी जल्दी हो सके इसको मंगा लें, क्योंकि पाइलोनिल के इस्तेमाल से ही ये दवा से जाएगी।
हम्म। अच्छा।
आयुर्वेद में आपको मैं एक बात बताऊं, कोई ऐसी बीमारी नहीं जिसका इलाज ना हो।
हम्म।
केवल समस्या क्या है कि सही समय पे सही दवा का ना मिलना। आयुर्वेद के नाम पे आप कोई भी दवा खाएंगे, आप सोचेंगे कि मेरे को आराम नहीं पड़ रहा है, वो नहीं पड़ रहा, तो वो उस दवा की कमी है, उस पद्धति की कमी नहीं है जिसके अंदर आपने फोन किया। आपने इससे पहले कौन कौन सी दवाइयां ली हैं? आयुर्वेदिक ली है, एलोपैथिक ली है?
एलोपैथिक लिए जी।
एलोपैथिक, बस उसका तो कहना ही बेकार है। एलोपैथिक दवाइयों को तो इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। जब हमारे पास में आयुर्वेद जैसा शास्त्र है, ऐसा ग्रंथ जो बिना साइड इफेक्ट के आपको ठीक कर सकता है, तो उसके बाद भी हमारे को साइड इफेक्ट वाली दवाइयां लेने की क्या आवश्यकता है जिसमें आपको यह पता नहीं चल रहा कि आपका एंटीबायोटिक के नाम पे क्या दिया जा रहा है।
जी।
तो आप मयूरेश इसका जितनी जल्दी हो सके पाइलोनिल का आप ऑर्डर करो, ये घर बैठे ही आपको मेरठ ही मिल जाएगी।
अच्छा जी। हाँ हाँ।
तुरंत आप इसका ऑर्डर करके इसका तुरंत मंगाने की प्रयास करो और जितनी जल्दी हो सके आप इसको शुरू करो। मुझे उम्मीद है हफ्ते पंद्रह दिन के अंदर ही आपको काफी चीजों में चेंज आना शुरू हो जाएगा।
बिल्कुल, धन्यवाद।
आपको ब्लड वगैरह तो नहीं जाता बेटा?
नहीं, ब्लड तो अभी नहीं है।
ब्लड वगैरह नहीं जा रहा ना?
नहीं।
अच्छा, सूखी बवासीर, ठीक है। जितनी जल्दी हो सके आप इसको मंगाओ और मंगाते शुरू करो।
ओके।
ओके। पाइल्स की समस्या एक गंभीर समस्या है। अब विषय मिक्स हो रहे हैं, डिप्रेशन पाइल्स, डिप्रेशन पाइल्स, पर चलो जिसकी जो भी है, जिस भी प्रकार के कॉलर कॉल करते हैं, हमें तो सभी की सुननी है। पाइल्स के लिए पाइलोनिल, डिप्रेशन के लिए संजीवनी सुमेधा, और बच्चों के लिए इसको आप टॉनिक की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं संजीवनी सुमेधा को। तो पाइल्स की जो समस्या है ना, देखिए बहुत भयंकर रोग है। एक इंसान को शरीर से बहुत तोड़ता है, आर्थिक रूप से जो तो इतना नहीं तोड़ता, लेकिन शारीरिक रूप से इतना तोड़ देता है कि वो व्यक्ति कहीं कमाने खाने लायक भी नहीं रहता, उसको वो घर से निकलने में भी उसको तकलीफ हो जाती है। तो इस तरह की समस्या जब भी हो, इमीडिएटली पाइलोनिल का प्रयोग शुरू कर दें। पाइलोनिल को लेने का तरीका बेहद आसान है। इसके दो चम्मच चूर्ण को, पाउडर को आपने दो गिलास पानी में उबालना है और जब वो आधा गिलास रह जाए उसका एक चौथाई सुबह, एक चौथाई शाम को जब आप दो समय लेंगे तो हफ्ते पंद्रह दिन के अंदर ही आपकी पाइल्स की समस्या से आराम मिलना शुरू हो जाएगा। पूर्णतः ठीक होने में थोड़ा ज्यादा समय लगेगा। वो डिपेंड करता है कि आपकी बॉडी में कितनी गंभीर समस्या है और कितने समय से है। तो दर्शकों, आज हमने बात करी पाइल्स की, आज हमने बात करी डिप्रेशन की। तो डिप्रेशन और पाइल्स दोनों एक तरीके से कोरिलेटेड भी हैं। कैसे कि जब हम मानसिक रूप से बहुत ज्यादा किसी चीज में परेशान रहते हैं तो हमारा खान पान और उसको हजम करने का सिस्टम कई बार गड़बड़ हो जाता है, जिसके कारण से कॉन्स्टिपेशन हो जाती है। और वो कॉन्स्टिपेशन जो होती है वो कॉन्स्टिपेशन भी डिप्रेशन पैदा करती है। कई बार आप देखिए कि कुछ लोगों को हाजत बनी रहती है, उनको लगता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं घर से बाहर निकलूं और मुझे मोशन आ जाए, मुझे सफर करना मुझे मोशन आ जाए, ये भी डिप्रेशन की स्थिति है। तो जो भी डिप्रेशन की स्थिति है वो भी पाइल्स के कारण पैदा होती है। और कई बार पाइल्स भी डिप्रेशन के कारण पैदा होती है कि आप मानसिक रूप से आदमी परेशान रहता है, उसके कारण उसका पेट का सिस्टम गड़बड़ होता है और पेट का सिस्टम गड़बड़ होने के कारण से पाइल्स की समस्या पैदा होती है। ये दोनों एक दूसरे की पूरक समस्याएं हैं। तो जो भी लोग इस प्रकार की समस्या से जूझ रहे हैं वो जितनी जल्दी हो सके हमारे संस्थान से संपर्क करके, कॉल करके, नंबर आपके स्क्रीन पर चल रहे हैं, इमीडिएटली अपनी दवा का ऑर्डर करें और उसको मंगवाकर अपनी अपनी समस्या का समाधान घर बैठे प्राप्त करें। और अपनी अगर और भी कोई समस्या है तो ये एक लाइव फोन इन लाइव कार्यक्रम चल रहा है जिसको आप तुरंत अभी कॉल करके अपना पूछ सकते हैं। इसके साथ ही एक कॉलर हमारे साथ और जुड़ चुके हैं, बात करते हैं। हेलो,
नमस्कार वैद जी।
नमस्कार जी,
वैद जी मैं सुमन बात कर रही हूँ फरीदाबाद से।
सुमन फरीदाबाद से।
हाँ जी वैद जी, मुझे ना डिप्रेशन की प्रॉब्लम है दो साल।
किस बात का डिप्रेशन है सुमन? क्या उम्र है आपकी?
मेरी उम्र है पच्चीस साल।
शादी हो चुकी है आपकी?
नहीं, अभी शादी नहीं हुई है।
तो इसी बात का डिप्रेशन तो नहीं है कि शादी नहीं हुई है?
नहीं, इस बात की तो है ही, फैमिली में काफ़ी परेशानी हो रही है और मैं अभी तो फ़िलहाल स्टडी कर रही हूँ, ठीक है, और मुझे मतलब किसी भी चीज़ में मन नहीं लग पा रहा है, मेरा कोई भी काम सक्सेसफुल नहीं हो
अच्छा, कोई नहीं है। देखो, इसके लिए संजीवनी सुमेधा लिक्विड आता है, वो आप जितनी जल्दी हो सके हमारे संस्था से मंगा लें और ज्यादा दिमाग पे जोर मत डालें। देखिए, सब चीजें समय के साथ निर्धारित होती हैं। आज का कार्यक्रम न केवल एक इंफॉर्मेटिव कार्यक्रम है, एक मोटिवेशनल कार्यक्रम भी है, जिसमें मैं आप जो भी लोग कॉल कर रहे हैं इनको मोटिवेट करने की कोशिश कर रहा हूं कि वो अपनी समस्या से बाहर निकले।
जी।
तो संजीवनी सुविधा आप मंगाइए, पांच पांच चम्मच उसके सुबह शाम लीजिए। अगर ज्यादा तकलीफ है तो सुबह दोपहर शाम लीजिए, उससे आप देखेंगे बड़ी जल्दी आपको इसमें बहुत ज्यादा रिलीफ आ जाएगा। जो भी लोग डिप्रेशन से संबंधित समस्याओं से जूझ रहे हैं उनको इमीडिएटली इसका जितनी जल्दी हो सके सेवन स्टार्ट करना चाहिए। और जैसे आपने बताया आपकी उम्र 25 साल है और शादी नहीं हो रही और ये सब दिक्कत आ रही है, तो देखिए सब कुछ चीजें समय पे छोड़ देनी चाहिए मुझे लगता है, बजाय उसके ऊपर बहुत ज्यादा अत्यधिक दिमाग लगाने के, क्योंकि उसके कारण से आप ज्यादा सोचेंगी तो आपकी समस्या और ज्यादा गंभीर होगी और बढ़ेगी।
जी।
तो मेरी आपको सलाह है आप जितनी जल्दी हो सके वो दवा शुरू करें और ज्यादा सोचना इस विषय पे बंद करें,
जी सर।
ठीक है?
जी सर।
हाँ, देखिए, कुछ लोगों की शादी नहीं हो रही, कुछ लोगों की शादी बहुत जल्दी स्टेज में हो गई, ये भी डिप्रेशन का कारण है। अगर हम डिप्रेशन का कारण ढूंढते हैं तो हमें डिप्रेशन के कारण 1001 मिलते हैं।
अब किसी की शादी नहीं हो रही है तो वो इस बात की समस्या से जूझ रहा है कि भाई शादी नहीं हो रही, क्या करें क्या ना करें। इसमें ब्रेन को रिलैक्सेंट जरूरी होता है, क्योंकि ब्रेन के अंदर कोई भी अगर बात आपकी आ गई तो उसको जब तक वो रिलैक्स नहीं हो गया आपका ब्रेन, तब तक आपका ब्रेन अन्य कामों में भी तकलीफ पैदा करेगा, आपका ब्रेन अन्य कामों में आपका सहयोग नहीं कर पाएगा। तो जो लोग इस कार्यक्रम को सुन रहे हैं, जिनके बच्चे डिप्रेशन में रहते हैं या जिनकी जो माताएं जो घर पे रहती हैं या जो स्त्रियां जो घर पे रहती हैं और घर पे रहने के कारण कई बार अकेलापन बहुत ज़्यादा खलता है, कुछ बच्चे बाहर चले गए, हस्बैंड काम पे चले गए, पूरा दिन अकेला घर है, अब वो डिप्रेशन की अवस्था में आ जाते हैं। तो वो सोचते रहते हैं, दीवारों को देखते हैं। तो अल्टीमेटली उस वक्त भी एक ऐसा ब्रेन रिलैक्सेंट चाहिए जो दिमाग को शांत करे और अल्टीमेटली आपके दिमाग आपके दिमाग को एक रिलैक्स करके एक सही रास्ते पे सोचने के लिए आपको लेके जाए, बजाय आप इधर उधर की बात सोच के नेगेटिविटी आपके मन के अंदर आए। क्योंकि अगर आपके मन में नेगेटिविटी आएगी तो आपके चरित्र में भी नेगेटिविटी आएगी और आपका चरित्र नेगेटिव हुआ तो आपके घर का पूरा ऑरा खराब हो जाएगा। ऐसे घरों में सबसे ज्यादा कलेश और गृह कलेश होता है जहां पर नेगेटिविटी बहुत ज्यादा होती है, एक दूसरे के प्रति समर्पण का भाव नहीं होता। और वो तभी होता है, खाली दिमाग शैतान का घर होता है। जब दिमाग में कुछ सोचने के लिए कुछ कम होता है या किसी एक विषय पर आप ज्यादा सोचते हैं तो आपका दिमाग अनरिलैक्स्ड हो जाता है और दिमाग को सबसे ज्यादा चाहिए कुछ तो वो चाहिए रिलैक्सेशन। तो ये संजीवनी सुमेधा उस रिलैक्सेशन के मोड में आपको लेके जाएगा जिससे अल्टीमेटली आप अपनी प्रॉब्लम से बाहर निकल सकें। तो आज हमने विभिन्न प्रकार के मरीजों के बात सुने, विभिन्न प्रकार के मरीजों के विषय में सुना और देखा कि किस प्रकार से उनको छोटी-छोटी समस्याएं मिलकर एक बड़ी समस्या बन गई है। किसी ने खाना समय पर नहीं खाया, कॉन्स्टिपेशन के कारण पाइल्स हो गई, किसी के घर में कोई प्रॉब्लम है उसके कारण डिप्रेशन हो गया। तो आज मैंने इन दोनों बीमारियों का आपको इलाज बताया। जितनी जल्दी हो सके मेरे मरीज इसका तुरंत ऑर्डर करें। स्क्रीन पे नंबर दिए जा रहे हैं, मंगाने की विधि बेहद आसान है। आप कॉल करके अपना ऑर्डर बुक करा सकते हैं, जो आपको घर बैठे दवाई मिल सकती है। अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो मेरे क्लिनिक पे आप अपॉइंटमेंट लेके आ सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप मिलना नहीं चाह रहे हैं, केवल घर पे मंगाना चाहते हैं, तो वो भी संभावना, कैश ऑन डिलीवरी की संभावना भी इसके अंदर है, जिसमें आप घर बैठे इसका पैसा दे सकते हैं और वहीं पर ही आप बैठे-बैठे इस दवा को मंगा सकते हैं और इसको शुरू कर सकते हैं। तो मैं अपने सभी मरीजों को बताऊंगा, जो भी अगर इस चीज़ से पीड़ित है या मेरे सभी दर्शक जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं और उनके आसपास में भी कोई ऐसा व्यक्ति है जो इस तरह की समस्या से जूझ रहा है, तो उसको तुरंत इन दो दवाइयों का प्रयोग करना चाहिए। अगर वो पाइल्स जैसी समस्या से जूझ रहा है तो पाइलोनिल, और अगर डिप्रेशन से जूझ रहा है तो संजीवनी सुमेधा। संजीवनी सुमेधा उसके लिए ऐसा कार्य करेगी जो एक डिप्रेशन के मरीज को चाहिए। इसमें किसी प्रकार का कोई नशा या इस तरह की दवाइयां नहीं मिक्स होती, जो कि एलोपैथिक दवाइयों में बहुत ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। एलोपैथिक में अगर आप कहीं गए तो उसने आपको इतनी नशे की दवाइयां दे देगा जिससे कि अल्टीमेटली वो इंसान एक तरीके से सुप्तावस्था में चला जाता है।
तो ये उसको उस डिप्रेशन, उन दवाइयों से जो डिप्रेशन हो रहा है उससे भी बाहर निकालेंगी और जो नॉर्मल डिप्रेशन है उसको तो खत्म करेगी करेगी। तो संजीवनी सुमेधा का प्रयोग जितनी जल्दी हो सके आप इसका स्टार्ट कीजिए। इसी बात के साथ ही मैं अपनी वाणी को विश्राम देकर आप सब लोगों से विदा चाहता हूं और अगले कार्यक्रम में एक नए विषय के साथ उपस्थित होने का वादा करते हुए आज आप मुझे इजाजत दीजिए। नमस्कार।